नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का wifistudy 2.0 पर। मैं हूं ankit awasthi. आप हैं मेरे साथ में एक ऐसे विषय पर चर्चा करने के लिए जो कि इस समय पर फिर से लगभग 9 साल बाद सुर्खियों में आ गया है। क्या है विषय, आइए मैं आपको बताता हूं। साथियों, हाल ही में एक न्यूज़ की द्वारा ये जानकारी बाहर आई कि पुतिन ने मलेशिया के प्लेन को 2014 में मार गिराने की इजाज़त दी थी और उस पुतिन मतलब जिस फ्लाइट को गिराने की इजाज़त दी थी उसका नाम एम एच सेवनटीन था। तो आइए आज के सेशन में हम जानते हैं कि वो क्या मामला था जिसके तहत ये कहा गया कि पुतिन ने मलेशिया के प्लेन को मारने की इजाज़त दी थी। देखिए साथियों, न्यूज़ की कटिंग मैं पहले आपको दिखा देता हूं ताकि आप इस विषय को समझने में थोड़ी सी तत्परता दिखाएं। यहाँ लिखा हुआ है कि Putin probably supplied missile that downed plane investigators. Investigators का मतलब कहीं कोई जांच चल रही थी जिसके अंदर ये निकल के आया कि पुतिन ने सप्लाई किया था मिसाइल, किसको मारने के लिए, M H seventeen. M H seventeen क्या था? ये वाला फ्लाइट था, ये वाला प्लेन था। कौन से देश का प्लेन था? तो आंसर है मलेशिया का प्लेन था। नाम क्या था इस प्लेन का? तो नाम इसका एम एच सेवनटीन था। इसमें लगभग दो सौ पचानवे लोग थे जो सवार थे और वो मारे गए थे। सवाल बनता है कि इंटरनेशनल इन्वेस्टिगेशन टीम ने यह पाया है पुतिन ने इसको मारने का मतलब आदेश दिया था। सवाल बहुत बड़ा है, क्यों दिया था, लेकिन इस विषय में अभी तक किसी को कोई क्लैरिटी नहीं है। सब लोग अपने अपने लेवल पर कयास लगा रहे हैं। खैर, फिलहाल ये बात भी बहुत बड़ी है कि क्यों इन्होंने फ्लाइट मारी थी, क्योंकि भाई फ्लाइट मारने का पीछे कारण क्या है ये तो स्पष्ट नहीं है, लेकिन पुतिन ने ही इसका आदेश दिया था, ये कैसे पता चला? यानी आज तक की जो तहकीकात है वो इस बात पर है कि पुतिन ने ही इसको गिराने का आदेश दिया था। चलिए फिलहाल तो हम इस इन्वेस्टिगेशन पर आगे बढ़ते हैं कि क्या कहानी थी। देखिए साथियों, एक फ्लाइट है जिसके बारे में जिक्र हो रहा है, जिसके गिरने पर Australia, Belgium, Canada, Germany, Indonesia, Malaysia, Netherland, Philippines, New Zealand, Philippines और यूनाइटेड किंगडम के कुल दो सौ अट्ठानवे नागरिक मारे गए थे। आप लोग एक चीज़ को यहाँ पर नोटिस करें, ये फ्लाइट थी मलेशिया की, नाम था इसका एम एच सेवनटीन। गिरने के बाद मारे हुए लोगों में संख्या मलेशिया के लोगों की मात्र 43 थी। इसका मतलब इन 43 के अलावा जो लोग मरे, यानी कि अराउंड 250 के आसपास जो लोग मरे, भाई साहब सवाल ये है कि वो सारे वेस्टर्न वर्ल्ड से थे। अगर आप नोटिस करें तो ये सारे या तो यूरोपियन थे या फिर नाटो के सदस्य थे या फिर ये ईयू मेंबर थे। ठीक है, अगर आप इन फिगर को बहुत अच्छे से देखेंगे तो आप ये पाएंगे कि ये अधिकांश नाटो समर्थक, यूरोपियन यूनियन के सदस्य, अमेरिका समर्थक लोग थे। जैसे 27 सदस्य ऑस्ट्रेलिया, नीदरलैंड, बड़ा फिगर है ये, यूनाइटेड किंगडम, कनाडा, बेल्जियम, यानी कि इतने सारे देशों के नागरिक एक फ्लाइट के कारण मारे गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये है वो फ्लाइट और ये हैं अपने पुतिन जी। क्या कारण था जरूर बताएंगे, सुनते चलिए। फिलहाल के लिए जांच अंतर्राष्ट्रीय निकल करके ये आती है कि साहब पुतिन ने ही षड्यंत्रकर्ताओं से कहा था कि मार दो। मारने के लिए जो हथियार की आवश्यकता थी वो पुतिन ने उपलब्ध कराए थे। कहाँ मारी गई थी ये फ्लाइट, कहाँ से उड़ी थी, क्या था, आइए थोड़ा सा जानते हैं। देखिए, साथियों, एम्स्टर्डम जो कि नीदरलैंड की राजधानी है, यहाँ से मलेशिया कुआलालंपुर के लिए एक फ्लाइट उड़ती है। ये जब फ्लाइट उड़ती है तो ये फ्लाइट आते आते जब यूक्रेन पर से क्रॉस होती है, आहा ये तो यूक्रेन आज वाला यूक्रेन है, हाँ, जिसे आप लोगों ने साल भर पहले ही मैप पर जानना शुरू किया है। इससे पहले पूछा जाता तो शायद हम लोग ना जानते, अब तो सब दर्रा दर्रा पहचानते हैं आप। यहाँ पर देखिए ये वाला जो हिस्सा है ना, ये छोटा सा जो दिख रहा है, ये क्रीमिया वाला हिस्सा है। अब अगर आप कुछ चीज़ रिलेट कर पाएँ तो आप अच्छे से कर पाएंगे। ये वही क्रीमिया वाला हिस्सा है जिस पर कि पुतिन के द्वारा 2014 में कब्जा किया गया था। आप पूछेंगे सर ये घटना कब की है फ्लाइट गिराने की? 2014 की ही घटना है। दैट मीन्स क्रीमिया पर जिस साल हमला हुआ था या फिर पुतिन ने कब्जा किया था सैन्य रूप से यूक्रेन के हिस्से पर, उसी साल यह फ्लाइट गिराई गई थी। यानी कि कहीं ना कहीं तार इस बात के जुड़ते हैं कि यहाँ पर कोई रूसी कनेक्शन था। ये 2014 के कनेक्शन की बात हो रही है। आज जाकर के ये क्लैरिटी आ रही है कि पुतिन ने ही आदेश दिए थे। आरोप पत्र बीच बीच में लगते रहे, सवाल फिर बड़ा बनता है, लेकिन सर ये गिरी कहाँ थी फ्लाइट? यूक्रेन क्रॉस कर रही थी तो यूक्रेन में ही गिरी। कहाँ पे गिरी? आज का जो आप डोनबास रीजन चर्चा करते हैं ना, जिसमें कि आज पूरी तरह से रशिया का कब्जा है, लुहांस्क, डोनास्क और डोनबास वाला क्षेत्र है, वहीं जाकर के ये फ्लाइट गिरी थी। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये मतलब फ्लाइट को मारने का भी एरिया यही था। बिल्कुल बताएंगे, सारी चीज़ें दिखाएंगे। फिलहाल थोड़ा और आगे चलते हैं। लगभग तैंतीस हज़ार फीट की ऊंचाई पर, यानी कि एक मतलब आप इस तरह से सोच के देखिए, जो फ्लाइट का ऑब्वियस रेंज है उतनी ऊंचाई पर ये फ्लाइट उड़ रही है। और ऐसी स्थिति में जहां फ्लाइट निकल कर जा रही है, वहां पर कॉकपिट के अंदर अचानक ये समाचार मिलता है कि भैया कांड हो गया है। जुलाई सत्रह दो हज़ार चौदह की ये खबर है, दो सौ अट्ठानवे यात्री सवार हैं और ये यहाँ पर इनके अचानक गायब होने की सूचना मिलती है। मैप को अगर देखें तो आप यहाँ पर इसे गायब हुआ देखते हैं। अब मैं आपको थोड़ी सी जानकारी यहाँ देना चाहूँगा। ये यूक्रेन का वो वाला हिस्सा है जिस हिस्से पर असल में आज भी, मतलब जो हम कहते हैं ना रशिया का कब्जा है इस जगह, असल मायने में ये पहले से भी रशिया के समर्थक लोगों का ही यहाँ कब्जा होता था। पहले उन्हें रेबेलियन कहा जाता था। ये वो लोग थे जो पहले से भी रशिया को ही पसंद करते थे। कहते हैं कि इन रेबेलियन लोगों को जो मसाला दिया था ना चलाने का, वो पुतिन ने ही उपलब्ध कराया था। सबके दिमाग में एक ही सवाल कि सर मान लिया डोनास्क रीजन के अंदर जाकर के गिर गई फ्लाइट, हमारा सवाल तो यही है कि भाई इतने लोगों को मारने के पीछे का सबसे बड़ा कारण क्या था। उस समय 2014 की खबरों में ये न्यूज़ इस तरह से न्यूयॉर्क पोस्ट में छपी थी, मर्डर एट 33,000 फीट। आप इससे अंदाज़ा लगाइए कि 33,000 फीट की ऊंचाई पर हुई हत्या, ये अमेरिकी अखबारों के अंदर सुर्खी थी, है ना। कहीं 295 और को 298 इस तरह के नंबर, जर्रे जर्रे में इस तरह के अस्थि पंजर मिले थे। 50 किलोमीटर तक तो केवल टुकड़े मिले थे। यहाँ पर जो नीदरलैंड की तरफ से प्रोसिक्यूटर्स थे उनका कहना था कि ये यूक्रेनी अलगाववादियों को एम एच सेवनटीन को मार गिराने के लिए बक मिसाइल सिस्टम उपलब्ध कराया गया था। हम कहते हैं ना बक, यहाँ पर क्या है, बक मिसाइल सिस्टम है, ये शब्द याद रखिएगा, बक बक से बक।
ठीक है ना। तो ये बक मिसाइल सिस्टम यूक्रेनी अलगाववादी, अलगाववादी बोले तो सेपरेटिस्ट, सेपरेटिस्ट मतलब जो यूक्रेन को अलग होकर के रशिया में मिलाना चाहते थे, उनके द्वारा किया गया कार्य था। तो अब एक चीज़ तो यहाँ पर यह सिद्ध होती है कि अगर यह आरोप इन पर लग रहा है तो इसका मतलब आज जिस क्षेत्र पर रशिया कब्जा करके बैठा है, असल मायने में बगावत तो यहाँ पहले से ही थी। ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन ये तो कुछ और चर्चा हो रही है। चर्चा ये हो रही है कि नीदरलैंड के जो नीदर, क्योंकि देखो जिन देशों के लोग यहाँ मारे गए उन लोगों ने अपने द्वारा एक पूरी टीम बनाकर जांच एजेंसी बिठाई। उन जांच एजेंसी ने फिलहाल अपनी रिपोर्ट जारी की है और उसी रिपोर्ट में ये बात निकल कर आई है। Netherland, Australia, Malaysia, Belgium, Ukraine, ये सब विशेषज्ञों ने कहा है कि हमारे पास पूरे सबूत ऐसे इकट्ठे हैं, बस ये बात जानकारी हम थोड़ी आगे इसलिए नहीं बढ़ा पा रहे हैं क्योंकि यहाँ से आगे की जानकारी के लिए हमें रशिया के सहयोग की आवश्यकता है। लेकिन जब रशिया पर ही आरोप है तो हम किससे पूछें। तो आप इधर देख लीजिए कि Putin may have personally approved the delivery of Buk missile system, यानी कि जिस मिसाइल सिस्टम से मारा गया था उसका नाम बक मिसाइल सिस्टम था और पुतिन ने खुद ने उन रिबेलियंस को यह मिसाइल दी थी। ठीक है साहब, इसके पीछे इन्होंने कहा है नीदरलैंड वालों ने, द हेग यहीं की राजधानी है, इनका कहना है कि हमारे पास में दो ऐसे कॉल के रिकॉर्डिंग्स हैं, फ़ोन कन्वर्सेशंस हैं, जिनसे हमें ये पता चलता है कि ये काम हुआ था। क्रीमिया के जो उस समय पर जो इन्होंने हेड बनाए थे उनकी बातचीत है पुतिन से होती हुई या पुतिन के लोगों से होती हुई। ये एक ऑडियो है, हालांकि समझ में मेरे को तो कुछ आया नहीं, आपको समझ में आ जाए तो आप समझ लीजिएगा।
Там такая, там такая ситуация, я сегодня получил пизделей, э, потому что э, сказал, что вы слишком медленно думаете. Э, говорю, там э, Козицын занял э, пост, один из трех, на границе, и надо людей вооружать, чтобы они удержали этот пост.
अब आपको समझ में आ जाए तो समझ लेना है ना।
Ну, именно границы.
Здравствуйте.
Да, здравствуйте, господин президент.
ऐसे ही एक और ऑडियो है, ये देखो पुतिन के साथ,
Как дела у вас?
Да, спасибо, Владимир Владимирович. Потихоньку.
Потихонечку. А как вы оцениваете вот такую э, военную составляющую? Что там происходит?
Военная составляющая, мне кажется, у нас на достаточно хорошей высоте. Здесь э, сказать, что мы какие-то слабы.
Ну, обострения, обострения никакого нет, не чувствуете?
Обострение периодически есть, но это.
मतलब जो बातें हैं वो इंटरसेप्ट हुई हैं।
I'd say that you are reprehensible, that Vladimir Putin, clearly the shooting down of MH17 was an act of terrorism that had an impact here in Australia, but on many countries as well.
इस बात की जब कन्वर्सेशन बात हुई तो आज ही के दिन ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर के द्वारा कहा गया, I have said, I had said said that you are reprehensive, clearly the shooting down M H seventeen was an act of terrorism. यानी इन्होंने पुतिन के ऊपर ये कहा है कि आपने टेररिज्म का अटैक किया था हमारे लोगों को मारने के अंदर।
And we
ठीक है साहब, चलिए अब थोड़ा सा पीछे चलते हैं 2022 के अंदर। 2022 के अंदर एम एच सेवनटीन के अंदर तीन guilty as court find Russia control group downed airline. 2022 के अंदर तीन लोगों को इस बात का जिम्मेदार ठहराया गया था कि इन्होंने रिबेलियन क्षेत्र से फ्लाइट को मार गिराने का काम किया था। चलो साहब, ये सारी की सारी यूक्रेन प्लेन क्रैश की तस्वीरें हैं। जिस क्षेत्र के अंदर ये हुआ, ये वाला वो क्षेत्र है जो हमने आपको तस्वीरों से दिखाया।
2014 में पुतिन ने 1950 के दशक से यूक्रेन का वो हिस्सा अपने क्षेत्र के कब्जे में ले लिया था। वहीं पर यह घटना 17 जुलाई 2014 को हुई थी, जब अचानक एक फ्लाइट रडार के सिस्टम से गायब हो गई थी। ये तस्वीरें हैं, ये वीडियो है जिसे देख करके आप उस समय का हाल देख सकते हैं। अभी आज मेरा एक वीडियो जो है वो प्राइवेट हो गया इसी प्रकार के वीडियो को शो करने के कारण। उससे थोड़े से लोगों की मतलब वो क्या कहते हैं ना उसको, आत्मा थोड़ी सी दुखी हो जाती है, द्रवित हो जाती है। इस तरह के वीडियो नहीं दिखाएंगे आगे से हम। लेकिन <laughs> आज मेरा एक वीडियो जो था मैंने उस पर किया था टर्की और पाकिस्तान पर, तो उसके ऊपर एज रेस्ट्रिक्शंस डाल दी है यूट्यूब ने, वो जल्दी मतलब पब्लिक हो जाएगा। खैर कोई नहीं, मतलब आप लोगों को दिखाने के लिए हम ये सब कर रहे होते हैं, लेकिन कुछ लोग मतलब कंप्लेंट कर देते हैं कि साहब हमारा तो दिल बैठ गया ऐसी चीज़ें देखकर। <laughs> ठीक है, तो इसलिए हम इसको बाईपास कर रहे हैं। तो फिलहाल के लिए पॉइंट ये है ना कि Ukraine rebel hand over M H seventeen black boxes. तो दो हज़ार चौदह के अंदर मलेशिया को यूक्रेन के द्वारा, यूक्रेन के जो रिबेल थे उनके द्वारा ब्लैक बॉक्स भी सौंपा गया था कि साहब आप अपने लोगों के जो डेड बॉडीज़ हैं वो ले जाओ और मतलब ब्लैक बॉक्स भी ले जाओ और आपको जो जांच करनी है कर लो। रशिया ने जब जांच करने की बात आई तो यूएन के अंदर वीटो कर दिया कि भाई मैं इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल बनाने के पक्ष में नहीं हूँ, मेरे खिलाफ क्यों जांच की जाएगी। तो फिर इस प्रकार से ये सारी चीज़ें चलती रही। धीरे धीरे जब तथ्य तलाशे गए तो 2015 के अंदर ऐसे एक बक मिसाइल का टुकड़ा मिला जिससे ये कन्फर्म हुआ कि ये तो रशिया के द्वारा ही बनाई गई मिसाइल है जिसने एम एच सेवनटीन को गिराया है। तमाम जांच चलती रही, सितंबर दर सितंबर बढ़ती रही। जांचों में पता चला कि 50 किलोमीटर दूर तक मलबा फैला था। ये सब जांचें चलती रही। नीदरलैंड और ऑस्ट्रेलिया ने कई बार रशिया से कहा कि तुम ही जिम्मेदार हो। यूएन ने कहा कि जो भी जिम्मेदार है उसको मतलब पनिशमेंट दिया जाना चाहिए, लेकिन क्या करें, यूएन के अंदर वीटो की पावर जिसके पास है उसे कोई भी मतलब पनिश नहीं कर सकता है। सब चीज़ें चलती रही चलती रही। फिर कोर्ट ने अपने द्वारा कुछ लोगों को गिल्टी ठहराया। फिर कारण खोजने की बारी आई कि यार कुछ तो कारण रहा होगा, क्योंकि बिना आग लगे जंगल में धुआं बाहर नहीं आता, क्या कारण रहा होगा। तो फिर कारण निकल के आया एक और पुरानी कहानी, और वो कहानी थी वर्ष 2014 की। सर 2014 की तो कहानी आप अभी सुना रहे हो? नहीं, उससे कुछ दिनों पहले, हम तो जुलाई की कहानी सुना रहे हैं, उससे कुछ दिनों पहले फ्लाइट 370 नामक एक मिसाइल फ्लाइट थी, वो भी मलेशिया की ही फ्लाइट थी, लेकिन उस फ्लाइट में बड़ी मात्रा के अंदर चीनी नागरिक बैठे हुए थे। उन चीनी नागरिकों को ले जा रही फ्लाइट को, जिसमें 277 पैसेंजर थे, वो अचानक गायब हो जाती है। गायब होने के पीछे कारण खोजा गया कि भाई गायब कैसे होगी, कहाँ गई। पता चला वो पैसिफिक ओशन में जाकर गिर गई। जब जांच की गई, यानी कि जब तय किया गया कि कैसे गायब हुई, तो पता चला कि इसको अमेरिका ने मार गिराया है। 2014 के अंदर अमेरिका के द्वारा चीनी नागरिकों से भरी एक फ्लाइट को पैसिफिक ओशन में गिरा दिया गया। ये चीन का आरोप था। अगेन, आरोप की सत्यता सम्मानित वो करने के लिए फ्लाइट का मिलना जरूरी था, लेकिन फ्लाइट तो मिली ही नहीं, कोई बात नहीं। जब उस समय पुतिन जो है वो काफ़ी मतलब चीन के नज़दीक आ गए और उन्होंने कहा चिंता मत करो, आपका बदला हम लेंगे। ये वो वाली फ्लाइट थी जो कुआलालंपुर से उड़ के जा रही थी और बीजिंग के लिए जा रही थी। रास्ते में उसे मार गिराया गया। कुछ इस तरह से उसके पाथ का मामला गड़बड़ाया, रडार से गायब हुई और वो फ्लाइट जो है वो गिर गई। इसका बदला लेने के लिए, क्यों? क्योंकि अमेरिका को मारना हो या उसके सहयोगियों को, नाटो मेंबर्स को, चोट एक ही जगह लगती है, दैट इज ऑन अमेरिका। तो आप सोचो, मार्च में 370 गिर, मतलब गायब हुई थी, जिसमें कि चीनी लोग मारे गए थे। उसका बदला असल में पुतिन ने यूक्रेन में अपने विद्रोहियों को मिसाइल दे करके एक और मलेशिया की फ्लाइट, जिसमें बड़ी मात्रा में विदेशी और विशेष रूप से यूरोपियन यूनियन, नाटो और जी सेवन के देश के लोग थे, उनको मार गिराकर पूरा किया, ऐसा कहा जाता है। क्योंकि एक और डायलॉग फेमस हुआ था उस समय जो पुतिन ने शी जिनपिंग से कहा था कि लीव इट टू मी, मुझ पर छोड़ दो ये चीज़, मैं बदला ले लूंगा। ये पुतिन ने उस समय शी जिनपिंग को कह करके ठंडक पहुंचाई थी कि आप चिंता मत करो, मैं मार गिराऊंगा। ये पत्र भी है जो कि इस समय सुर्खियों में है, ठीक है। तो कहते हैं कि पुतिन ने चीन को शांति पहुंचाने के लिए कि तेरा बदला लेगा पुतिन, वही हुआ, ठीक है साहब। तो यूएस मिलिट्री जो है, जिसने कि कभी एम एच थ्री सेवेंटी को गिराया था, उसके सहयोगियों को मारकर पुतिन ने चीन के लिए यह बदला किया पूरा। ये जानकारी कंक्लूड होती है इस प्रकार से। हालांकि जितनी भी जा-, जा-, जानकारी है ये पूरी तरह से उस म-, मतलब जिनके जो म-, लोग हैं, जिनके, जिनके लोग मारे गए हैं, उन्हीं के द्वारा निकाली गई हैं। तो इसके बारे में सत्यता तो कौन प्रमाणित कर सकता है, वन साइडेड है, ठीक है। चलो फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी अगर सेशन पसंद आए हो तो इसे जरूर साझा करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। Use my referral code ANKIT10 to avail 10% discount on all type of subscriptions. Thank you so much.